अब हम एक न्यू टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, माहियत बॉल। तो माहियत का मतलब जो होता है वो होता है नेचर, और बॉल मतलब यूरिन या फिर पेशाब। तो अब हम यूरिन के थ्रू यूरिन का हम नेचर पढ़ने वाले हैं, यानी यूरिन के बारे में जानने वाले हैं, ताकि हम अपने मर्ज़ के डायग्नोसिस में यानी डिजीज़ के डायग्नोसिस में, तशख़ीस में मदद ले सकें। तो तशख़ीस मर्ज़ के लिए मुआयना बॉल और उससे इस्तिदलाल ज़रूरी होता है, यानी बॉल का मुआयना करना, बॉल के बारे में जानना, यूरिन के बारे में जानना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि जब हम डायग्नोसिस कर रहे होंगे किसी डिज़ीज़ का तो जो यूरिन में चेंजेस होंगे उसके थ्रू हम मर्ज़ का यानी डिज़ीज़ का डायग्नोसिस कर सकेंगे, हमें पता लग सकेगा कि कौन से डिज़ीज़ हो सकती है। तो अक्सर अमराज ऐसे हैं इनके सबब से बॉल की माहियत यानी बॉल का जो नेचर होता है वो चेंज हो जाता है, जैसे उसके रंग में यानी कलर में, किवाम यानी कंसिस्टेंसी में, उसके जायका में और रसूब यानी प्रेसिपिटेट्स वगैरह में चेंज आते हैं। यानी जैसे जैसे मर्ज़ होगा तो ये सारे चेंजेस उसमें आ सकते हैं। चुनांचा इन हालात में मुआयना बॉल से तशख़ीस मर्ज़ में मुआवनत मुआवनत यानी सपोर्ट मिलता है। तो यानी हमें सपोर्ट मिल सकेगा, हम जान सकेंगे कि कौन सी डिज़ीज़ होने की कंडीशन हो या कौन सी डिज़ीज़ होने के चांसेस हैं, कौन सी डिज़ीज़ हो सकती है। शराइत मुआयना बॉल। अब जब हम बॉल का मुआयना कर रहे होंगे यानी यूरिन के बारे में देख रहे होंगे तो उसमें क्या क्या शर्तें होंगी। शेख फरमाते हैं कि बॉल के मुआयना के वक्त में हस्ब ज़ैल शराइत का लिहाज रखना ज़रूरी होता है। पहला, बॉल सुबह का हो, वक्त के हिसाब से बॉल कब का होना चाहिए, सुबह का। बॉल को मसाना में देर तक ना रोका गया हो, यानी ज़्यादा देर तक यूरिन को नहीं रोका गया हो। सारी रात का बॉल जमा किया गया हो। पेशाब करने से पहले मरीज़ ने ना पानी पिया हो और ना खाना खाया हो। अब क्या होता है कि जब हम यूरिन को देख रहे होते हैं तो उसमें चेंजेस जो आते हैं, तो हम ऐसी चीज़ का अगर इस्तेमाल कर दें कि यूरिन में नेचुरली कोई चेंज आ जाए तो हम उससे ऐसा समझ सकते हैं। उसके थ्रू क्या होगा, जब हम यूरिन को देखेंगे तो हमें ऐसा लगेगा कि कोई डिजीज़ कंडीशन है। तो मरीज़ ने कोई ऐसी चीज़ ना खाई हो जो पेशाब के रंग दे, यानी हमें देखना होगा कि ऐसी चीज़ ना खाई हो कि पेशाब में कोई रंग आ जाए, क्योंकि ज़ाफ़रान अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो नेचुरली यूरिन में कोई ना कोई यूरिन में कोई नेचुरल कलर आ जाएगा, तो हमें देखने में लगेगा कि कोई डिजीज़ कंडीशन है। तो इस वजह से इन सब चीज़ों का भी हमें ध्यान में रखना है। इसी तरीके से मरीज़ ने जिल्द और बुशरा में कोई भी ऐसी चीज़ ना लगाई हो जो बॉल को रंगीन बना दे, जैसे मेहंदी वगैरह के इस्तेमाल से होता है। अब हम नेक्स्ट ये देख रहे हैं कि मरीज़ ने कोई ऐसी मुदिर दवा इस्तेमाल ना की हो जिसमें किसी ख़ास मादे के इदरार की कुव्वत हो, मसलन मुदिर सफ़रा या फिर मुदिर बलगम। तो हमने ऐसी दवा अगर इस्तेमाल कर रही होगी जो सफ़रा को बाहर निकालती है या फिर ऐसी दवा जो बलगम को खारिज करने में मदद करती है, तो इस केस में क्या होगा, सफ़रा और बलगम जब सफ़रा या बलगम हमारे यूरिन में जब खारिज होगा तो बॉल के कलर में और और उसकी कंसिस्टेंसी वगैरह में चेंज आ जाएगा। तो ऐसी भी चीज़ें इस दवा के थ्रू भी इसमें चेंजेस आ सकते हैं, तो वो नेचुरल चेंज होगा, उससे मर्ज़ का पता नहीं लगेगा। तो ये भी हमें ध्यान में रखना होता है। मरीज़ ने पेशाब करने से कबल रियाज़त या फिर कोई गैर तबई काम ना किया हो जिससे जिस्म की हरारत बढ़ गई हो, बॉल का रंग बदल जाएगा। जैसा कि मेहनत मशक्क़त का काम करने वाले और धूप में चलने फिरने वाले से बॉल के रंग जो है वो तब्दील हो जाता है। मरीज़ के पेशाब करने के फ़ौरन बाद मुआयना ना किया जाए, बल्कि उस वक्त मुआयना किया जाए जबकि बॉल बर्तन में ठहर जाए और अगर इसमें रसूब हो, यानी अगर उसमें कोई प्रेसिपिटेट हो तो वो क्या हो जाए, तहनशी हो जाए, नीचे जाके बैठ जाए। बॉल ऐसी जगह ना रखा जाए कि उस पर धूप और गर्मी का असर हो।
दलाइल बॉल। बॉल में मंदरजा ज़ैल चीज़ों से इस्तिदलाल किया जाता है, यानी जब हम यूरिन को देख रहे होते हैं तो कौन कौन से पैरामीटर्स को देखना होता है। फ़र्स्ट पैरामीटर जो है बॉल का रंग, यानी हम उसका कलर देखते हैं। बॉल का किवाम कैसा है, रिक्कत और गिलज़त के हिसाब से, यानी कितना ज़्यादा रकीक है, यानी थिन है, और कितना ज़्यादा थिक है, यानी गलीज़ है, यानी हम इसकी कंसिस्टेंसी देखते हैं। इसके अलावा सफ़ाई व कुदूरत देखते हैं, यानी टर्बी टर्बिडनेस कितनी है, कितनी टर्बिडिटी है। इसके अलावा हम रसूब देखते हैं, यानी प्रेसिपिटेट जो होते हैं, किस तरीके के प्रेसिपिटेट हैं। मिकदार बिलिहाज़ किल्लत व कसरत, यानी कितना ज़्यादा है या कितना कम है, यानी उसकी अबेंडेंस देखते हैं। बू को देखते हैं, यानी हम स्मेल देखते हैं, और हम झाग देखते हैं, यानी फ्रॉथ। तो ये सारे पैरामीटर्स हमें देखने होते हैं जब हम यूरिन का एग्जामिनेशन, यूरिन के यूरिन को देख रहे होते हैं उसके एग्जाम। तो अभी हमने दलाइल बॉल देखा, हमने देखा कि यूरिन का एग्जामिनेशन यूनानी कॉन्सेप्ट के हिसाब से कैसे किया जाता है। अब हम इसको मॉडर्न कॉन्सेप्ट से थोड़ा रिलेट करने वाले हैं। तो मॉडर्न में हम देखते हैं कि क्वांटिटी ऑफ यूरिन देखी जाती है। जब भी हम एग्जामिनेशन करेंगे तो हम देखेंगे कि एवरेज क्वांटिटी जो होती है, यानी यूरिन का जो आउटपुट होता है वो 1200 टू 2000 मिलीलीटर्स पर डे, यानी एक डे में, एक दिन में 1200 से 2000 मिलीलीटर्स ये यूरिन का आउटपुट होता है। अब कुछ कंडीशंस हैं क्वांटिटी के हिसाब से। जो पहली कंडीशन हम देख रहे हैं पॉलीयूरिया, यानी it is increase in urine output. Urine का अगर आउटपुट बढ़ जाए तो इसको पॉलीयूरिया कहेंगे। अब ये किन कंडीशंस में बढ़ता है, जैसे डायबिटीज़ के केस में बढ़ सकता है, अगर हम कैफीन का यूज़ करते हैं तो भी बढ़ सकता है, अल्कोहल के यूज़ में भी बढ़ सकता है, और डायूरेटिक्स अगर यूज़ करते हैं तब भी ये बढ़ जाता है। सेकंड कंडीशन हम देख रहे हैं ओलिग्यूरिया, इसमें क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा urine less than 500 millilitres per day, 500 millilitre से अगर कम हो जाए तो इसको हम ओलिग्यूरिया कहेंगे। एक और कंडीशन है एन यूरिया, ये टोटल सप्रेशन ऑफ यूरिन होता है, बहुत ही कम यूरिन हो जाता है। It is less than five hundred fifty millilitres per twenty four hour, twenty four hours में सिर्फ फिफ्टी मिलीलीटर्स तक ही अगर यूरिन का आउटपुट बैठ रहा है तो हम इसे एन यूरिया कहेंगे। अब जो ओलिग्यूरिया है इसकी ये किस वजह से हो सकता है, डिहाइड्रेशन अगर हो जाए किसी को तो डिहाइड्रेशन के केस में ओलिग्यूरिया हो सकता है, यानी डिक्रीज हो सकती है यूरिन की आउटपुट जो है। ब्लड लॉस के केस में भी ऐसा होता है। एक और कंडीशन हम देखते हैं डिसयूरिया जिसे कहते हैं, ये असल में क्या है, पेनफुल यूरिनेशन है, यानी यूरिनेशन के वक्त में क्या होता है, पेन होता है। ये यू यूटीआईज के केस में हो सकता है, यानी यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जो होते हैं उस केस में हो सकता है। Colour, normal urine colour is clear pale yellow due to presence of urobilin and urochromes. तो अगर हम मॉडर्न के हिसाब से देखें तो हम ये याद कर सकते हैं कि नॉर्मल यूरिन का कलर क्लियर होगा और पेल येलो होगा, और ऐसा इसलिए होगा क्योंकि यूरोबिलिन और यूरोक्रोम जो है प्रेजेंट होंगे। लेकिन यूनानी के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यूनानी में हमारे जो कलर के हिसाब से जो टाइप्स हैं वो बहुत सारी हैं, वो हम आगे चल के देखेंगे। इसके अलावा अगर यूरिन में ब्लड, बाइल, लिम्फ, ड्रग्स वगैरह अगर आ जाते हैं तो कलर ऑफ यूरिन चेंज हो जाता है। ये हमने अभी देखा था कि ड्रग्स वगैरह के इस्तेमाल से यूरिन में जो होता है चेंजेस हो जाते हैं, इसके कलर में चेंज हो जाता है। इसी तरीके से क्लाउडी यूरिन हमें देखने को मिल सकता है। अगर अगर इसमें एमोर्फस फॉस्फेट, यूरेट्स, पस वगैरह प्रेजेंट होगा या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शंस वगैरह में जैसे बैक्टीरिया वगैरह आ जाते हैं तो इस केस में हमें क्लाउडी यूरिन देखने को मिल सकता है। अब हम देख रहे हैं ओडर। नॉर्मल फ्रेश यूरिन जो होता है स्लाइट एरोमेटिक ओडर होता है, लेकिन क्या हुआ अगर थोड़ी देर तक इसको छोड़ दिया जाए तो क्या होगा, यूरिया जो होता है वो डिकम्पोज होकर एमोनिया फॉर्म कर लेता है, जिसकी वजह से इसका स्मेल एमोनियक हो जाता है। और अगर कीटोन बॉडीज़ अगर इसमें प्रेजेंट होंगे तो फ्रूटी ओडर होगा। अगर हम रिएक्शन की बात करें तो नॉर्मल यूरिन जो होता है एसिडिक होता है, इसका पीएच सिक्स होता है। अब इसमें वीक ऑर्गेनिक एसिड्स होते हैं जिसकी वजह से इसका पीएच जो होता है सिक्स होता है, यानी एसिडिक होगा। लेकिन अगर इसको कुछ टाइम तक छोड़ दिया जाए, जैसे हम पहले अभी देख रहे थे कि अमोनिया का फॉर्मेशन हो रहा था, तो it becomes alkaline. Alkaline क्यों हो जाएगा? क्योंकि इसमें अमोनिया का फॉर्मेशन होगा। अब जो हम पहले से ही बचपन से हम देखते हुए आ रहे हैं कि एसिडिक बेसिक नेचर हम कैसे चेक करते हैं, हम ऐसे चेक करेंगे कि blue and red litmus paper को यूरिन में डिप करेंगे तो हमें पता लग जाएगा। If blue turns red, यानी ब्लू कलर अगर रेड में हो जाता है तो यूरिन एसिडिक है, और अगर रेड लिटमस पेपर ब्लू हो जाता है तो हम समझेंगे अल्कलाइन है। पीएच का जो रेंज हमें याद करना है वो होता है 4.5 टू 7 के बीच में होता है। अ, हम आमतौर पे 6 याद कर सकते हैं, या फिर अगर पूरा रेंज याद करना चाहें तो 4.5 टू 7 याद कर सकते हैं। स्पेसिफिक ग्रेविटी की बात करें तो normal specific gravity of urine varies 1.003 to 1.030 और it can vary between 1.001 to 1.060। Now substances influencing specific gravity, वो कौन सी चीज़ें हैं जो स्पेसिफिक ग्रेविटी को इन्फ्लुएंस करेंगी, यानी स्पेसिफिक ग्रेविटी में जो चेंज आ सकते हैं, जैसे यूरिया का presence, sodium chloride, phosphates, albumin, sugar वगैरह से भी स्पेसिफिक ग्रेविटी में चेंजेस आ सकते हैं। इसी वजह से हमें यहाँ पे रेंज में दिया हुआ है कि इस रेंज तक हम इसे नॉर्मल मानेंगे। अब जब हम यूरिन का एग्जामिनेशन पढ़ रहे थे तो हम यूनानी वाले यूरिन के एग्जामिनेशन को और थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। तो हम इसमें देख रहे हैं बॉल के रंग, यानी हम कलर की बात कर रहे हैं कि यूरिन के कौन-कौन से कलर हो सकते हैं। तो अलवाने बॉल यानी कलर्स की बात कर रहे हैं। तो बॉल पांच किस्म के रंग का होता है। अगर यूनानी के हिसाब से देखें तो बॉल जो है पांच किस्म के रंग का हो सकता है। मॉडर्न में हमने देखा था कि इसमें इतने सारे रंग के लिए नंबर पे बहुत सारे डिफ्रेंसिएशन नहीं था, लेकिन यूनानी में ये डिफ्रेंसिएशन है। तो पहला जो होता है जर्द होता है यानी येलो, सुर्ख हो सकता है यानी रेड, सब्ज़ यानी ग्रीन, स्याह यानी ब्लैक और सफ़ेद यानी वाइट। तो ये सारे कलर के हिसाब से हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। अगर यूनानी के हिसाब से देखें तो, तो हम यहाँ से इस कलर के हिसाब से डिफ्रेंशिएट करते हैं। लेकिन हम देखेंगे कि यूनानी में ये जो इतने पांच तरीके के बॉल हमने देख लिए, पांच किस्म देख ली, इसकी भी फर्दर, फर्दर हम इसको और ज़्यादा डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो ये यूनानी के कॉन्सेप्ट के हिसाब से पहले तो हमें पाँच में डिफ्रेंशिएट करना है और उसके हिसाब से हमें देखना है कि इसको और फर्दर भी डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो और फर्दर हम कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, ये बिल्कुल इस तरीके से है कि यहाँ पर हमने जैसे विबग्योर देख लिया, लेकिन हम देखते थे कि इसके अलावा जो एक स्पेसिफिक कलर होता है, जैसे हम येलो को ले रहे हैं तो इसकी जो है फर्दर शेड्स होती हैं। तो हम उसी तरीके से और ज़्यादा फर्दर डिवाइड करेंगे। इस वीडियो में इसको नहीं देखेंगे, लेकिन हम बस इतना समझ रहे हैं कि फर्दर डिवीज़न कैसे होगा। तो जैसे हम येलो को ही देख रहे हैं तो अब येलो के यहाँ पे शेड्स आ गए। यानी जो हम एक कलर इसके डिफ्रेंशिएशन में देखेंगे, उसी के डिफरेंट डिफरेंट शेड्स हो सकते हैं। तो इसी बेसिस पर यूनानी में कलर को फर्दर डिवाइस किया गया है, यानी अगर जर्द रंग का देखेंगे, यानी येलो तो येलो को ही हम फर्दर और डिवाइड कर पाएँगे इनके शेड के हिसाब से कि किस तरह का शेड है तो उसको हम इस वीडियो में नहीं, बाद वाली वीडियो में कवर करेंगे। किवाम बॉल। तो हम यूरिन का आप किवाम देखने वाले हैं, यानी हम इसे कह सकते हैं कि कंसिस्टेंसी ऑफ़ यूरिन है ये। दूसरे लफ्ज़ों में हम इसे डेंसिटी ऑफ़ यूरिन कह सकते हैं। यानी मेनली हम देखने वाले हैं कि जो यूरिन है वो कितना ज़्यादा थिन या फिर कितना ज़्यादा थिक है। थिननेस या फिर थिकनेस के बेसिस पर हम यूरिन को देखने वाले हैं। तो किवाम के लिहाज से बॉल की दो किस्में होती हैं, बॉल रकीक और बॉल गलीज़। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं बॉल रकीक, यानी ऐसा यूरिन जो थिन कंसिस्टेंसी का हो। अब ये होता क्या है कि अगर कारूरा नहायत रकीक हो तो हर हालत में इब्तदा या फिर तजवीज़ इस अमर पर बताता है कि मवाद में नुज़ नहीं हुआ है, यानी जो मवाद है उसमें मैचुरेशन जो है इसका इनकम्प्लीट है, यानी मैचुरेशन नहीं हुआ है, या फिर इस अमर पर दलालत करता है कि रगों में सुद्धे हैं और मजारी बोल में ज़ोफ़ और ज़ोफ़ की बिना पर आज़ाए बोल महज़ रकीक आज़ाही को जज़ कर पा रहा है, यानी जो डक्ट्स हैं उनमें क्या हो चुका है, ज़ोफ़ यानी कमज़ोरी हो चुकी है। तो क्योंकि वीकनेस आ चुकी है, कमज़ोरी हो चुकी है, तो जो उसका फंक्शन है वो सही से नहीं कर पा रहा है, तो इस वजह से बॉल जो है वो रकीक हो गया है। या फिर इस अमर को बताता है कि पानी बकसरत पिया गया है, ज़्यादा पानी पीने की वजह से भी थिन हो जाएगी इसकी कंसिस्टेंसी। और इस अमर को बताता है कि मिजाज नहायत बारिद है और इसके साथ यबूसत है, तो बारिद और यबूसत के बारे में ही बताता है। यानी हम इसमें से तीन चीज़ें, अगर हमारे पास में जो यूरिन आ रहा है वो थिन कंसिस्टेंसी का है, तो हम इसको मेनली तीन चीज़ों में देख सकते हैं कि पहला इसमें नुज़ नहीं हुआ है, कंकॉक्शन नहीं हुआ है, मैचुरेशन इसका कंप्लीट नहीं हो पाया, तो इस वजह से बॉल जो है रकीक है। सेकंड ऐसा हो सकता है कि वीकनेस की वजह से अपना जो काम है वो सही से नहीं कर पा रहा है, तो बॉल रकीक रह जा रहा है। और हम ये भी देख सकते हैं कि ज़्यादा पानी पीने की वजह से हो सकता है। चौथा केस ये भी हो सकता है कि मिजाज में नहायत बारिद और यबूसत अगर होगी तो भी बॉल रकीक हो सकता है। इसके अलावा अब हम बच्चों से रिलेट करते हैं कि बच्चों में कैसा यूरिन होगा। तो बच्चे ज़्यादा मरतूब होते हैं और और चूँकि बच्चों में नशोनुमा यानी ग्रोथ होता है, ग्रोथ के लिए ज़्यादा मवाद की ज़रूरत होती है, इसलिए बच्चों के बदन रतूबत को ज़्यादा जज्ब करते हैं, इसलिए कारूरा गलीज़ हो जाता है। तो बच्चों का कारूरा क्या होगा, गलीज़ होगा।
अब सेकंड हम देख रहे हैं बॉल गलीज़। बॉल रकीक के बाद हम बॉल गलीज़ देखेंगे। तो इसकी कंसिस्टेंसी कैसी होगी? इसकी कंसिस्टेंसी जो होगी वो थिक होगी। तो निहायत गलीज़ कारूरा अक्सर औकात नुज़ पर दलालत करता है। तो जैसा हमने पीछे देखा था कि रकीक में जो है नुज़ नहीं हुआ था, मैचुरेशन नहीं हुआ था, लेकिन क्योंकि यहाँ पर गलीज़ है तो इस वजह से यहाँ पे नुज़ जो है कंकॉक्शन हो चुका होगा। और बाज़ औकात इस बात पर भी बताता है कि गलीज़ कवाम के अखलात नुज़ पाकर खारिज हो रहे हैं, यानी जो गलीज़ कवाम हो गए, ऐसे अखलात जो गलीज़ मादे के होंगे, गलीज़ उनकी कंसिस्टेंसी होगी, वो बॉल में जाएंगे तो बॉल को भी वो क्या करेंगे, गलीज़ कर देंगे, यानी यूरिन को भी वो थिक कर देंगे, जैसा कि हुम्यात खिल्तिया की इंतहा में होता है। या इस अमर को बताते हैं कि पुख्ता औराम, यानी जो औराम हैं, जो स्वेलिंग्स हैं वो फूटे हैं, क्योंकि गलीज़ मवाद के औराम जब फूटते हैं तो कारूरा के कवाम में गलीज़ कर देते हैं। यानी जब भी औराम होगा वो फूटेगा तो क्या होगा, वो उसके अंदर जो भी मवाद होगा उसको उसको बाहर करने के लिए यूरिन का सहारा लेगा, तो यूरिन में जब वो मवाद पहुंचेगा तो यूरिन भी गलीज़ हो जाएगा। अब हम देख रहे हैं बॉल में जो झाग होती है, यानी ज़ुबतुल बॉल, बॉल में जो झाग है यानी फ्रॉथ की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले ये देखेंगे कि इसका कॉज क्या होता है, किसकी वजह से फ्रॉथ बनता है। तो झाग की पैदाइश रुतूबत से और रीह से होती है जो पेशाब के साथ में कारूरा में खारिज होती है। तो दो इसकी वजूहात हो सकती हैं, एक तो रुतूबत और एक री, री यानी एयर। तो ये दो चीज़ें ऐसी हो सकती हैं जिनकी वजह से झाग बनेगा। अब झाग झाग के रंग से इस्तिदलाल, यानी कलर के हिसाब से हम क्या समझ सकते हैं। तो अगर झाग स्याह या फिर अशकर यानी सुर्ख व जर्द रंग के दरमियान हो, तो ये जो कलर होता है ये सुर्ख और जर्द रंग के दरमियान होता है। तो ये दोनों कलर अगर होते हैं तो हम इससे, तो ये यरकान को बताता है। यरकान अगर स्याह है तो इसमें झाग का रंग स्याही माइल होगा और यरकान जर्द है तो इसमें अशकर की तरफ थोड़ा सा माइल होगा। अब दूसरा देख रहे हैं कि झाग के छोटे व बड़े होने पर इस्तिदलाल। झाग बड़ा होना मादा की लुज़ूज़त को ज़ाहिर करता है, यानी अगर मादे में स्टिकीनेस होगी, थोड़ी सी स्टिकी सा मादा होगा, तो ये क्या होगा, झाग जो है बड़ा होगा। झाग की कमी या ज़्यादती, ये किस बात पे, तो झाग की ज़्यादती मादा की लुज़ूज़त यानी उसमें अगर स्टिकीनेस है और रियाह की कसरत पर दलालत करती है। तो जैसा अभी हमने देखा था कि रीह की वजह से और रुतूबत की वजह से झाग बनती है, तो अगर मादे में लुज़ूज़त होगी और दूसरा उसमें रियाह होगा तो तो फिर इसमें क्या है, झाग है ज़्यादा बनेगा, और झाग की कमी इसके बरखिलाफ़ यानी इसकी उल्टी होगी। तो अगर उल्टा केस होगा तो झाग जो है कम बनेगा। अब झाग जो है वो बदेर या फिर बसूरत टूटता है, यानी टूटने कैसे झाग टूट रहा है, तो इस बेसिस पर अगर हम देखना चाहेंगे तो अगर झाग देर में टूटे तो मादा के लैसदार होने की अलामत होगी, यानी लैस पाया जाएगा, स्टिकीनेस होगा, और अगर मादा लैसदार नहीं होता है तो झाग बसहूलत टूट जाती है। रसूब बॉल यानी जो यूरिन होता है उसमें जो सेडिमेंट्स होते हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे, या फिर हम इसको डिपॉजिट्स बोल सकते हैं। तो अतिबा रसूब का लफ्ज़ महज़ अशिया पर इस्तेमाल नहीं करते जो कारूरा में तहनशी हो जाएँ, यानी सिर्फ उन चीज़ों पर ही ये इस्तेमाल नहीं कर जा, करा जाता है रसूब का वर्ड जो तहनशी हो जाए यानी नीचे बैठ जाएँ, बल्कि हर उस जौहर पर इस्तेमाल किया जाएगा जिसका क़वाम पानी से ज़्यादा गलीज़ होगा, यानी जिसकी कंसिस्टेंसी पानी से ज़्यादा गलीज़ होगी और वो मुमताज़ और अलग नज़र आ रहा होगा। तो दो कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए रसूब के लिए। पहला वो पानी से ज़्यादा गलीज़ होगा और दूसरा जो है वो मुमताज़ और अलग नज़र आ रहा होगा। अब वो वो जौहर चाहे सतह पर तैर रहा हो, यानी ऊपर की तरफ़ हो, वस्त में हो, यानी बीच में हो, या फिर तहनशी हो जाए, बैठ जाए सबके लिए। तो यानी जो सेडिमेंट्स वर्ड जो हम यूज़ कर रहे हैं इंग्लिश में, वो इसका एग्जैक्ट टर्म नहीं है, लेकिन इसको समझने के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं। अब हम देखेंगे रसूब तबई महमूद। तो यानी वो रसूब जो नेचुरल होगा या नॉर्मल रसूब जो होते हैं, सेडिमेंट जो होते हैं, उनकी बात हम कर रहे हैं। तो वो है जो तबई हज़म और नूज़ पर दलालत करता है, तबई रसूब की रंगत सफ़ेद होती है। कारूरा के ज़ीनी हिस्से में तनशी होता है, यानी नीचे की तरफ़ ये बैठ जाता है और इसके अज्जा मुतसिल, मुतशाबे और मुस्तवी होते हैं, यानी एक दूसरे से मिले हुए होंगे और सिमिलर होते हैं, एक दूसरे से सिमिलर होते हैं। तो ये क्या बताएगा, जो रसूब तबई होता है, यानी नॉर्मल और नेचुरल रसूब जो होता है वो तबई हज़म को बताता है, यानी जो नेचुरल जो डाइजेशन है उसे रिलेट करेगा और ये नुज़ पर दलालत करता है, यानी कॉन्कॉक्शन पर दलालत करता है। और ये कारूरा क्या होगा, ज़ीरी हिस्से में यानी नीचे की तरफ तहनशी हो जाएगा, बैठ जाएगा और इसके जो अज़ा होंगे वो एक दूसरे से सिमिलर होंगे, मुतशाबे होंगे। अब हम देखेंगे पीप और रसूब में क्या फ़र्क होता है। तो जो पीप होता है उसमें बदबू होती है और रसूब में बू नहीं पाई जाती है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि जो पस होगा, पीप होगा, उसमें बदबू होगी और रसूब में ऐसी बू नहीं पाई जाएगी। रसूब जो होता है, रसूब जय्यद जो है वो खफीफ़ और लतीफ़ होता है, यानी ऐसा हम समझ सकते हैं कि ये ये हल्का होगा और जो पीप और बलगम होंगे वो सकील होंगे, भारी होंगे, यानी हैवी होंगे। तो एक डिफरेंस हमने देख लिया कि जो रसूब होगा वो रसूब जय्यद जो होगा खफीफ़ होगा, हल्का होगा, लतीफ़ होगा और जो पीप और बलगम जो होंगे वो सकील होंगे, थोड़े हैवी होंगे। अब हम गैर तबई रसूब के बारे में पढ़ने वाले हैं, यानी एबनॉर्मल सेडिमेंट्स के बारे में, यानी वो सेडिमेंट जो रसूब जो नॉर्मल नहीं होंगे तो उनको हम एबनॉर्मल सेडिमेंट्स कहेंगे। इनके अकसाम क्या क्या होते हैं? पहला जो है वो रसूब खुराती है, यानी जो फ्लेकी सेडिमेंट्स होते हैं, फ्लेक्स की तरह होंगे। इनकी भी डिफरेंट किस्म है, तो वो एक एक करके हम देखते हैं। पहली किस्म जो है नुखाली यानी भूसी की तरह, तो ये भूसे की तरह होगा। जो ग्रेन्स होते हैं उनके ऊपर जो छिलके होते हैं ये उनकी तरह होंगे, इसको हस्क बोल सकते हैं, हस्क की तरह होंगे। करसनी यानी मटर के मानिंद जिसकी रंग जो है जर्दी माइल होगा, यानी थोड़े से येलोइश होंगे ये। ऐसी दशीशी यानी सत्तू के मानिंद जिसको सवीकी भी कहते हैं, तो ये दशीशी या सवीकी जिसे कहते हैं ये सत्तू के मानिंद होंगे। ये coarse particle of barley, coarse particle जो होंगे बार्ले के उसकी तरह होंगे। ऐसे ही सफाई भी हो सकता है। ये क्या होंगे, फ्लैट, फ्लैट जो जैसे चपटे होंगे ये, तो ये फ्लैट फ्लेक्स होंगे। तो रसूब खुराती के बाद हम देख रहे हैं लहमी, गोश्त के मानिंद। लहमी का क्या मतलब होगा, ऐसे सेडिमेंट जो गोश्त की तरह होंगे, ये भी गुर्दे के गोश्त के ज़ोबान पिघलने की दलील होते हैं, यानी जो गुर्दे के गोश्त होंगे इनके पिघल के नीचे आने की दलील होंगे, यानी किडनी से जो आ रहे होंगे तो ये लहमी होंगे। इसी तरीके से रसूब दसमी, चिकना रसूब जिसे कहते हैं, शहम व समीन, शहम व समीन और गोश्त के ज़ोबान, यानी ये भी पिघलने की वजह से होंगे। शहम व फैट वगैरह जब पिघल, पिघलता है तो उसकी दलील ये होते हैं। इसके बाद है रसूब मिद्दी, तो यानी ये कौन से होंगे? ये प्यूरुलेंट होंगे, प्यूरुलेंट सेडिमेंट्स होंगे। अब क्योंकि इसमें पस पाया जा रहा है तो पीप वाला रसूब जिसको कहते हैं, तो इसमें पस पाया जा रहा है तो हम इसको समझ सकते हैं ज़ख्म के बहने की दलील होंगे। नेक्स्ट जो है रसूब मुखाती है, जैसा नाम से ही हम देख सकते हैं बलगमी रसूब होगा, खिलत गलीज़ वो खाम पर दलालत करेगा, गलीज़ गलीज़ खिलत पर यह दलालत करने वाला यह है रसूब मुखाती। दूसरा है रसूब रसूब खमीरी, खमीर के टुकड़े के मानिंद होगा, ज़ोफ़ मैदा व आमा, यानी मैदा व आमा में अगर वीकनेस हो जाती है तो उस पर यह दलालत करेगा, सुए हज़म पर दलालत करेगा। नेक्स्ट है रसूब रमली, जैसा नाम से हमें पता लगा है रमल, तो रेत के मानिंद रसूब होंगे, ये पथरी पर दलालत करेंगे। और रसूब रमादी जिसे कहते हैं, तो ये ये बलगम ख़ाम या फिर मिद्दा यानी पस पर ये दलील करेगा, मिद्दा यानी पीप या फिर पस पर ये दलालत करने वाला है, इसको कहते हैं रसूब रमादी।